हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे World Immunization and Logistics Summit के बारे में। तो ये रिसेंटली जो है Union Ministry of Health and Family Welfare ने पार्टिसिपेट किया है, जिसमें डिजिटल पार्टिसिपेशन हुआ है इस समिट में। इस समिट में बात की गई है कि वैक्सीन जो है उसका प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन पूरे एशिया भर में कैसे किया जाए। तो World Immunization and Logistics Summit जो है अभी रिसेंटली हेल्ड हुई है। इनिशिएटिव जो है लिया गया था होप कंसोर्टियम द्वारा, जिसका ऑब्जेक्टिव जो है वो इन्हेंस करना है कोलैबोरेशन इन द वर्ल्ड जो है, जैसे कोविड जैसे समस्याओं से लड़ना इनका जो है एम है, मोटो है, ताकि जो है हेल्दियर फ्यूचर बना सकें ये लोग। इसे होस्ट किया है अबू धाबी ने और जो ग्लोबल के जो फिलोंथ्रोपिक लीडर्स हैं, जो डिसीजन मेकर्स हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं, सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है इसमें पार्टिसिपेट किया और अपने आइडियाज़ दिए, अपने अप्रोच दिए कोविड नाइन्टीन से टैकल करने के लिए। अब होप कंसोर्टियम के बारे में देखें तो इसका स्पेयर हेडेड बाय इस डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ था अबू धाबी में, और इनका जो ब्रांड लीडिंग जो मेंबर्स हैं उनको बुलाकर उनसे जो है चर्चाएँ करना, इन टू एंड सॉल्यूशन लेना जो है कोविड नाइन्टीन जो वैक्सीन है उसको ग्लोबली कैसे डिलीवर किया जाए, इस पर चर्चाएँ करना इनका इस समिट का मेन मकसद था। तो इसके बारे में जो है जी एस प्रीलिम्स और जी एस पेपर सेकेंड के इंटरनेशनल रिलेशन और हेल्थ में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।